हेलो यूटूब फैमिली आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेर करूंगे ऐसी होम रेमेडी जो सुर्क वान टाइम यूज में आपके चैरे को बहुत जादा लाइट इन ब्राइट इन बना देगी अगर आपका चैरा भी बहुत जादा डल हो गया है तो वीड को बनाने के लिए यहां पर मैंने ले लिया है एक से देड़ चमच हल्दी ऑवडर अभी संधी पाउडर को ऐसे ही भुनते रहना है एक से दो मिनट तक जब तक कि इसका कलर टेक्स्चर चेंज ना हो जाए अब देखो हल्दी का कलर यूज्वली यलो होता है यलो से भी नहीं करना सब्सक्राइब है जैसे थोड़ा बार चोपलेट का कलर होता ना वैसे वाला ब्राउन करना अब आपको चोचला एक शयादा बनेफित वहाला है तो देखो इस कलर तक हमें हल्दी को ऐसे ही भूनते रहना है डाक ब्राउन में ले लेना है उसके बाद इसमें एक और चीज आड़ करनी वह है कॉफी पाउडर मैंने यहां पर एक चमच कॉफी पाउडर आड़ कर दिया क्योंकि हल्दी भी मैंने अप्रॉक्स एक चमच के करीब ही थी उसके बाद इसका एक दम स्मूध कंसिस्टेंसी वाला पेस्ट प इस तरह का जब आपका कंसिस्टेंसी हो जाए तो अपने चेरे को एक दम ग्लोइंग बनाने के लिए यह बेस्ट वाला फेस्टाइक वीक में एक बार जरूर ट्राइक करना वैसे तो अभी लगाते वाक्त आपको फील होगा कि पुरा का पूरा चॉकलेट फैक्ट्री अप में रखी हुई है दोनों ही चीज़े एक तम हंड्रेट परसें नैचुरल और फाय हंड्रेट पॉसंट इफेक्टिव है मैंने खोड यह फेस्टाइक है मुझे बहुत ज्यादा बेनेफेट है इसले सोचा कि आप लगों के साथ शेर करना तो बनता है वैसे गर्मी के सीजन मेरा हम ढूंडते ही रहते हैं कि कौन सा फेस वाश या कौन सा फेस पैक हमें मिले कि हमारे स्केन को अच्छे से चमका दे और ओलीनेस जो भी अग्दम दूर भगा दे दे फेस पैक लगा लेने के बाद सर्फ पांच मिनट तक आपको इस अपने चेहरे पे रखना है ताकि एकदम सुन्दर डायमेंड से भी जादा चमकदा स्किन के लिए पहले भूट जैसा बनना तो बनता है तो भूट जैसा बनने के बाद फेस वाश कर लिए उसके बाद एकदम सॉफ्ट स्किन है डाक सर्कल्स तो गायब हो गये है एकदम से ब्लाक पाचिस अगर चेहरे पर तो वह भी गायब हो जाएंगे देखो चेहरा कितना ज्यादा सॉफ्ट एंड स्मूथ हो गया डाक सर्कल्स बाइबाइ और उपर से ब्लाक हेट्स तो एकदम निकल ही जाएंगे अगर यह वाली वीडियो अच्छी लगी हो मेरे चेहरे पर आया हुआ यह ग्लो एकदम बेस्को देकी लगे बाइ धिंक्य।